दोस्तों आज की कहानी है छोटी बहु मेरे सभी पोता पोती मेरे लिए एक समान है। दोस्तों कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को subscribe नहीं किया हो तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंचे हर रोज नया वीडियो। दादी ये देखिए मेरी कहानी की किताब, इसमें परियों की बहुत अच्छी कहानियाँ हैं, आप मुझे पढ़कर सुनाइए ना। पाँच साल की परी भागते हुए दादी के पास है। आजा मेरी लाडो, मैं आपको परियों की कहानी सुनाती हूँ। दादी मालती जी ने कहा तो बच्ची झट से किताब लेकर दादी के गोद में बैठ गई। दादी कहानी पढ़कर सुनाने लगी। तभी छोटी बहू के दोनों बच्चे स्कूल से आए। परी को दादी की गोद में बैठे देख हाथ पकड़कर खींचने लगे। चलो हटो, ये तुम्हारी नहीं हमारी दादी है तो हम बैठेंगे। एक नहीं सिर्फ तुम दोनों की नहीं मेरी भी दादी है। बच्चे आपस में झगड़ने लगे। तब दादी ने कहा, अरे तुम लोग क्यों झगड़ रहे हो, मैं तुम सबकी दादी हूँ और क्या हो गया यदि परी गोद में बैठ गई तो तुम दोनों भी तो बैठते हो ना। दादी हमें भी बिठाई और कहानियाँ सुनाई। अरे एक साथ तुम तीनों को कैसे बिठा सकती हो, तुम लोग मेरे कमरे में चलो बेड पर बैठो, एक साथ सबको कहानी सुनाऊंगी। दादी की बात सुनती तीनों बच्चे भागे कमरे में, लेकिन एक बार फिर तू तू मैं मैं होने लगी दादी के पास बैठने के लिए। देखो परी को ही पास बैठने दो, क्योंकि दो दिन वो तो चली जाएगी, फिर आप दोनों ही मेरे पास रहोगे, ठीक है? बच्चों ने मुंह बनाते हुए हाँ ठीक है कहा। दरअसल मालती जी की बड़ी बहू शहर में रहती थी तो गाँव आना कम ही होता था, लेकिन वो जब भी आती अक्सर देवरानी के बच्चों के साथ खटपट हो जाती कि दादी सिर्फ मेरी है तुम्हारी नहीं, क्योंकि ज़्यादातर उनके पास हम दोनों रहते। तब परी कहती हाँ तुम लोग हमेशा रहती हो, इसलिए जब मैं आती हूँ तो सिर्फ मेरी दादी रहेगी। इन बच्चों की खटपट में दादी की भी खीता सुनी खूब होती, पर दादी सब बच्चों को मना लेती और उनके साथ वो भी खूब खुश होती। बच्चों ने हाथों कह दिया, लेकिन कहानियाँ सुनते सुनते तीनों के बीच कुछ खटपट हो जाती। ये देख एक बार दादी ने जोर से कहा, तुम लोग इतना झगड़ा करोगे तो मैं किसी को कहानी नहीं सुनाऊंगी। चलो निकलो मेरे कमरे से सब के सब। हाँ आप सिर्फ मेरे बच्चे को ही डांटती रहो, हमेशा देखती हूँ जैसे जेठानी जी शहर से आती आप उनके बच्चों के पीछे लग जाती है, फिर मेरे बच्चों को तो पूछती भी नहीं, पता नहीं इतना भेदभाव क्यों करने लगती है। तो तुम क्या चाहती हो, सिर्फ तुम्हारे बच्चों को ही लाड़ प्यार मिले दादी का, मेरे बच्चों को नहीं। और मैं तो कभी कभार आती हूँ, ज़्यादातर तो माँ जी तुम्हारे साथ ही रहती है, तुम्हारे बच्चों को ही संभालती है। दो दिन बाद तो हम जा रहे, तब तो तुम्हारे बच्चों की देखभाल करेगी, क्यों छोटी सी बात के लिए इतना नाराज हो रही हूँ? उन्होंने कहा ना सब बच्चे मेरे लिए एक समान है, फिर भी मैं हमेशा यही देखती हूँ दीदी जैसी आप आती है माँ जी का सारा ध्यान आपके बच्चों के पीछे लग जाता है।
फिर तो मेरे बच्चे जैसे सुहाती नहीं। बहू की बातें सुनकर मालती जी को बहुत दुख हुआ। फिर तीनों बच्चों को कमरे से बाहर भेज दोनों बहू को पास बिठाकर बोली, बच्चे छोटी छोटी बातों पर आपस में खटपट करते झगड़ते समझ आता है क्योंकि वह नादान है, लेकिन इतनी छोटी सी बात को लेकर तुम दोनों इतना नाराज हो गई। बच्चों के सामने ऐसी बातें करने लगी क्यों? अरे वे ना समझे, पर तुम दोनों तो समझदार हो, तुम दोनों क्यों आपस में बहस करने लगी? छोटी बहू, मैं तो हमेशा तुम्हारे साथ ही रहती हूँ, तुम्हारे बच्चों की देखभाल करती हूँ। बड़ी बहू के बच्चे साल में एक आध बार आते, वो भी हफ्ते दस दिन के लिए, तो मेरा ध्यान उसके तरफ खिंच जाता है, लेकिन यकीन करो मेरे सभी पोता पोती मेरे लिए एक समान है, कोई फर्क नहीं करती। अभी दोनों बच्चे स्कूल में थे तो परी मेरी गोदी में आकर बैठ गई कि दादी दादी अभी सोम और सोनू नहीं है तो आप मुझे गोदी में बिठाकर कहानी सुनाए। तो मैं सुनाने लगी, इतनी छोटी सी बात का बसकर बढ़ाने की क्या जरूरत, फिर कुछ दिनों बाद ये चली जाएगी, तब तो तुम्हारे बच्चों की पूरी तरह देखभाल करूंगी। और बड़ी बहू तुम क्यों नाराज होने लगी? अरे तुम्हारे बच्चों को भी दादी का लाड प्यार चाहिए, तो क्या तुमने कभी मुझे शहर बुलाया अपने पास रहने के लिए? नहीं ना, तो मैं जिसके साथ रहूंगी ज़्यादा उसी के बच्चों को लाड प्यार मिलेगा। उम्मीद करती हूँ तुम दोनों को मेरी बातें समझ आ गई होगी और आगे से कोई बहस नहीं करोगी। सास की बातें सुन दोनों बहुओं की नजरें नीची होगी, गुस्सा शांत हुआ और अपनी अपनी गलती का एहसास।